दोस्तों, इस लोकेशन से रिगार्डिंग मेरी तीसरी वीडियो है और इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ समझाऊंगा, इंटरनल डेवलपमेंट प्लानिंग समझाऊंगा, प्रोडक्ट का ब्रोशर समझाऊंगा, प्रोडक्ट का लेआउट समझाऊंगा, प्रोडक्ट का कहां कहां आपके फ्लोर बनने वो सारे। इससे पहले दो वीडियो मैंने डाली है, लोकेशन की भी, साइट भी समझाई है, सोहना के बारे में भी समझाया है, वो जरूर देखना, उसके बाद इसको देखना, क्योंकि अगर इसको देखा तो ये नहीं समझ में आएगी। तो शुरू करते हैं आज के भी इस वीडियो को। और इस वीडियो से सबसे पहले मैं बात करूंगा आपकी जो सोहना का इंटरनल सेक्टर 35 और 36 का जो इंटरनल डेवलपमेंट प्लानिंग है उसको समझाता हूँ। दोस्तों, इंटरनल डेवलपमेंट प्लानिंग पे आ गए हैं। ये है सोहना रोड, ठीक है। इधर गुड़गांव की तरफ जाएंगे और इधर हम चले जाएंगे सोहना की तरफ। इधर ये सारा central park, flower valley, bridge के, आसियाना के सारे इस साइड आते हैं। इसके इस साइड की बात करते हैं तो यहाँ पे ना एटीएस का ऐसे गेट है, यहाँ पे गेट है क्योंकि ये ग्रीन बेल्ट है अभी, तो ये प्रोजेक्ट ऐसे है इस 60 मीटर रोड के साथ, ठीक है। इस 60 मीटर रोड से यहाँ से एंट्री है एटीएस की और मेन सोहना रोड से एटीएस की एंट्री है। यहाँ पे अभी फ्लोर बन रहे हैं, कौन ला रहा है? बीएलएफ, ठीक है। ये यहाँ पे फ्लोर बना रहा है और बीएलएफ पिछले 10 साल से REAL ESTATE MARKET में है। ये जैसे त्रेहान ग्रुप हो गया आपका, लबरनम हो गया, ये क्या करते थे कि जैसे सेक्टर के अंदर या कॉलोनी के अंदर फ्लोर बनाते, तो ऐसे ये फ्लोर बनाते थे। तो इनका ये पहला प्रोजेक्ट है। पहले प्रोजेक्ट के अंदर ये एटीएस के अंदर इन्होंने प्लॉट खरीदे हैं और प्लॉट खरीद के ये चीज़ें बना रहे हैं और ये लोकेशन काफ़ी प्रीमियम है। तो ये जो प्रोजेक्ट है इस 60 मीटर डिवाइडिंग रोड से भी मिलता है और मेन सोहना रोड से भी मिलता है। आसपास काफ़ी लोग रहते हैं, मैं जो कि लास्ट वीडियो में आपसे डिस्कस कर चुका हूं। अब मैं आपको इसका साइट लेआउट दिखाता हूं, उसके बाद फ्लोर प्लान समझेंगे। तो ये साइट लेआउट है किसका? एटीएस का। ये है नेक्स्ट आपका गुड़गांव सोहना एलिवेटेड कॉरिडोर, ठीक है। इधर जाएंगे तो सोहना चले जाएंगे हम और इधर जाएंगे तो गुड़गांव चले जाएंगे, यानी जेजीएन। एटीएस का ये टोटल जो लैंड पार्सल है ये है 15 एकड़ का, ठीक है। 15 एकड़ में एटीएस ने ये प्लॉट है वो लॉन्च किए हुए हैं और आज यहाँ पे 1.5 लाख प्लस रीसेल है। इसका अभी जो गेट लगा हुआ है ये वाला है, ये गेट है इसका, ठीक है। ये रोड और प्रोजेक्टों के बीच में 38 मीटर की ग्रीन बेल्ट होंगी, ठीक है। उसके बाद फिर 12 मीटर की होंगी आपकी सर्विस लाइन, ठीक है। तो ये गैप होगा मेन हाईवे और इसका। उसके बाद यहाँ पे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि भाई यहाँ पे कमर्शियल बनने लग रहा है। उसके बाद यहाँ पे क्रिकेट पिच और आपका बास्केटबॉल का ये कोर्ट होगा।
ये गार्डन प्रॉपर रेडी है, इसमें ओपन जिम, अभी तो बहुत सारी इसमें एक्टिविटी इन्होंने लानी बाकी है। उसके बाद ये डेढ़ एकड़ का कम्युनिटी एरिया है, ये भी सेटअप होगा जब तक ये फ्लोर डेवलप होंगे। उसके बाद यहाँ पे तकरीबन ये पौने दो एकड़ के अंदर यहाँ पे आएगा कमर्शियल, और ये सारी आपके गार्डन हो गया कि यहाँ भी, ठीक है। उसके बाद ये डिवाइडिंग रोड है 60 मीटर का, जो कि मैंने पीछे आपको इंटरनल के अंदर मैंने बताया था, तो ये 60 मीटर का रोड है। इधर की बात करूँ तो सेक्टर 35, इधर की बात करूँ तो सेक्टर 36, तो ये डिवाइडिंग रोड है कितना, 60 मीटर वाइड रोड। तो इस प्रोजेक्ट की जो एंट्री है वो इधर आ जाती है, यहाँ से एंट्री आ जाती है, तो यहाँ से एंट्री, तो तीन एंट्री आपको इस प्रोजेक्ट की इस 60 मीटर रोड से मिलती है। उसके बाद एक एंट्री आपको यहाँ मिलेगी मेन सोहना रोड के ऊपर। तो अभी जो फ्लोर आपको देखने को मिलेंगे लबर इसके अंदर, वो ये वाली रो प्रॉपर आपको मिलती है, ठीक है। इसमें बहुत सारे फ्लोर हैं वो सोल्ड हो चुके हैं। इसमें एक बेनिफिट बताऊं, ये सारे जो प्लॉट हैं ये साउथ फेसिंग के हैं, और साउथ फेसिंग में आपका जो फ्लोर की एंट्री होगी वो ईस्ट होगी और वेस्ट आपके फ्लैट की एंट्री होगी, क्योंकि अब आप प्लॉट की फेसिंग नहीं देखेंगे, अब आप देखेंगे अपने फ्लैट की जो एंट्री है ईस्ट फेसिंग में हो रही है या वेस्ट फेसिंग में, वो चेक होगी। तो यानी इसकी इस बैल्कनी में आपके फ्लोर में प्रॉपर सनलाइट होगी, और सनलाइट जिस फ्लैट में आती है वो वैसे ही वास्तु के प्रॉपर होता है, वहां पे बरकत भी होती है। तो इस, इस वाली रो में प्रॉपर सनलाइट रहनी है, और सनलाइट में आपके फ्लैट में लाइट का जो कंज्यूम है वो कम होगा। उसके बाद सन की जैसे दोपहर शाम होती हुई जाएगी तो पीछे वाली बैल्कनी के अंदर आपकी धूप आ जाएगी। उसके बाद कुछ एक दो प्लॉट यहाँ आपको मिल जाएगा। ये वाली रो है, ये बाद में ओपन करेंगे, इस रो के अंदर आपको मिल जाएंगे फ्लोर, ठीक है। कुछ इस फ्लोर के अंदर मिल जाएंगे और आ, कुछ आपको आ, इस रो के अंदर भी हम ट्राई कर सकते हैं। अभी सिर्फ 21 प्लॉट के ऊपर ही फ्लोर रेडी किए हैं और ये एक साल के अंदर रेडी हो जाएंगे। तो इससे बढ़िया चीज़ नहीं मिलेगी। पेमेंट प्लान बहुत अच्छा है। पेमेंट प्लान है आपका 30 within one month, 10 super structure, 60 offer on possession. जब पोजेशन होगी ये लोन से आप दे सकते हैं 60% वाला पार्ट, ठीक है। और एक साल के अंदर तो आपको वैसे ही प्रॉपर्टी मिल रही है और लोन वाला पार्ट आपका तभी जा रहा है जब आप लोन लेते हैं और पोजीशन लेते हैं। तो जहां पे रेंट पे रह रहे हैं आप अपने घर का की ईएमआई दो ना जितना आप रेंट देते हैं, ये बेनिफिट मिलता है। तब तक रेट भी है, नवंबर में रेट बढ़ रहे हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा और इसकी जो आ, जो लेआउट है, साइज है, वो आपको बता देता हूं। दोस्तों जब दो प्लॉट को जोड़ के ये ऐसे बनाया जाएगा, क्योंकि ईस्ट और वेस्ट की फेसिंग रहेगी, तो इस जो फ्लोरों का नाम होगा वो होगा नेचर वैली।
तो ग्रिल होंगी प्रॉपर तरीके से, अच्छी ग्लास डोर होंगे आपके फ्लैट के, फसाड काफ़ी अच्छा इन्होंने डिजाइन किया हुआ है, गेट होगा दोनों का और बीच में आपके प्लॉट का नंबर और फ्लोर जो भी फ्लायर का आपके जो बेल वगैरह है फ्लोर की वो सारी यहाँ होंगी। प्रॉपर तरीके से अच्छा डिजाइन इन्होंने निकाला हुआ है, ठीक है। जो थर्ड है और फोर्थ है, इन दोनों को मिलेगा टेरेस, इनको हाफ हाफ टेरेस दिया जाएगा थर्ड और फोर्थ को। सेकंड को नहीं मिलेगा, फर्स्ट को नहीं मिलेगा। बेसमेंट नहीं है इसके अंदर, क्योंकि बेसमेंट मेंटेन नहीं होती, आपके मेंटेनेंस का बर्डन आपके ऊपर आ जाता है। अब धीरे धीरे आगे आपको देखेंगे कि फ्लोर के अंदर आपको बेसमेंट नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि ऑलरेडी जिन प्रोजेक्टों के अंदर बेसमेंट है और उनका यूज करके लोगों ने देख लिया है, कोई यूज नहीं होता है। तो यहाँ पे ये बेनिफिट आपको मिलता है। छत होगी, जो छत है वो हाफ हाफ यहाँ पे डिजाइन करके कुछ इस तरीके का चीज़ें रेडी की जाएंगी आपकी। ये देख रहे हो, छत का व्यू आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें छत का व्यू इसलिए भी बेनिफिट मिलेगा क्योंकि पहाड़ियां हैं ना आसपास, तो पहाड़ियों का व्यू आपको नजर आएगा, तो जिससे व्यू मिलेगा आपको टेरेस के ऊपर एंजॉय करने का। प्रॉपर तरीके से आपको मॉडुलर किचन वगैरह, proper finishing, Italian marble proper मिलेगा। सोसाइटी के अंदर जो मैंने गार्डन के अंदर एक्टिविटी आपको बताई थी प्रॉपर आपको मिलेंगी। किड्स प्ले एरिया होगा, badminton, basketball court, shopping complex, cricket pitch, outdoor gym, yoga lawn, amphitheatre आपको मिलेगा, जॉगिंग ट्रैक होगा, सीनियर सिटीजन सिट आउट होगा, आउटडोर लाइब्रेरी। और जितने भी जो लाइन में मैंने फ्लोर आपको बताए थे वो ये वाले जो फ्लोर का डिजाइन प्रॉपर तरीके से अगर देखोगे तो काफ़ी अच्छा मिलेगा आपको। आपकी गाड़ियों की, की भी सेफ्टी मिलेगी क्योंकि नीचे प्रॉपर तरीके से इनको कवर किया जाएगा जो स्टील्ट एरिया है। और यहाँ पे प्रॉपर गार्ड होगा प्रॉपर तरीके, जैसे कि दो हो गए, इन दो का ये हो गया, दो का ये हो गया, तो बीच में आपकी जो बैल वगैरह का प्रोविजन है वो दिया जाएगा। उसके बाद ये फ्लोर है वो स्टार्ट किया। अब बात करते हैं लेआउट की। तो लेआउट में थ्री बी एच के पंद्रह सौ तीन स्क्वायर फीट जो कि प्लॉट साइज है 167 स्क्वायर यार्ड के ऊपर ये प्लॉट पे फ्लोर बना रहे हैं। Three B H K three toilet. इसके अंदर देख रहे हो कि ये जो आपके ये कॉमन रहेगी, दो लिफ्ट मिलती हैं, एक इनके एक इनकी। तो यहाँ पे जैसे एंटर होते हैं तो पूरा लिविंग और डाइनिंग एरिया है। ये वाली किचन के साथ फिर ये पीछे बैल्कनी आ जाती है। ये बेडरूम है चौदह बाई दस का, इसके साथ अटैच वॉशरूम है। दोस्तों फ्लैट के अंदर कोई भी सॉफ्ट एरिया नहीं है। जिस फ्लैट के अंदर सॉफ्ट एरिया नहीं है वो वैसे ही वास्तु के अकॉर्डिंग होता है। उसके बाद दोनों वॉशरूम आपके बैल्कनी के अंदर हो गई। ये वाला वॉशरूम भी बैल्कनी, यानी फ्लैट के इस एरिया के अंदर कोई वॉशरूम नहीं है। आप कहीं भी मंदिर बना सकते हो, कुछ भी अपने फ्लैट के अंदर हेर फदल बद कुछ भी करना चाहते हो आप कर सकते हो। प्रॉपर बड़ी बैल्कनी आपको मिल किचन मिलती है 7.5 बाई 10.5 की आपको बैल्कनी मिलती है और फिर चार फीट वाइड लंबी आपको बैल्कनी प्रोवाइड होती है। इधर पाँच फीट वाइड आपको बैल्कनी मिलती है। बेडरूम ये वाला है तेरह बाई बारह का, वॉशरूम है 4.8 बाई एट का, काफ़ी बड़ा वॉशरूम है। ये कबर्ड के लिए आपका स्पेस हो गया, मास्टर बेडरूम हो गया चौदह बाई बारह का इसके साथ है। ये वॉशरूम एरिया हो गया और आपके साथ अटैच आपकी जो बैल्कनी वो हो गई। लिविंग और डाइनिंग एरिया है 21 बाई 12.2 का आपका प्रॉपर कोर टाइप का आपका लिविंग डाइनिंग एरिया है। आप चाहो तो इधर जो भी चेंज करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। और इसके लिए एंट्रेंस करते हैं तो पहला बेडरूम इधर हो गया, दो बेडरूम उधर हो गए, क्योंकि लिविंग डाइनिंग है तो आप गेस्ट के लिए ये बेडरूम यूज कर सकते हो, क्योंकि इधर भी बैल्कनी है और फिर इधर आपके फैमिली लॉन्च के लिए हो जाती है। Three B H K two toilet का ये साइज आ जाता है बारह सौ बयालीस स्क्वायर फीट का, जिसके अंदर तीन बेडरूम, दो साइज आपके दो वॉशरूम मिलते हैं, प्रॉपर लिफ्ट वगैरह दी जाती है। उसके बाद two B H K two toilet का साइज मिलता है एक हज़ार नब्बे स्क्वायर फीट का आपको साइज मिलेगा। जो नीचे रहेगी, जो आपकी पार्किंग स्पेस रहेगा, मैंने बताया था ना पार्किंग स्पेस प्रॉपर तरीके से लिफ्ट, स्टेयर्स ये बीच में रहेगी आपकी। पूरी चीजें हैं डाल रखी हैं, आप मेरे TELEGRAM CHANNEL में, WHATSAPP CHANNEL में देख सकते हैं। दोस्तों लास्ट पॉइंट पे आते हैं। लास्ट पॉइंट है प्राइस लिस्ट का। प्राइस लिस्ट क्या है टू बी एच के और थ्री बी एच के। सबसे पहले हम लेते हैं छोटा साइज यानी टू बी एच के का, जो है एक हज़ार नवासी स्क्वायर फीट का two B H K. First floor one point forty, second floor one point three five, third के साथ विद टेरेस 1.45, फोर्थ के साथ विद टेरेस 1.45, पावर बैकअप डेढ़ लाख रुपए, कार पार्किंग चार लाख रुपए, पीएलसी पाँच परसेंट, दिसंबर में पोजीशन हो जाएगी। पेमेंट प्लान है थर्टी, टेन और पोजीशन सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तेरह सौ तीन, बारह सौ बयालीस स्क्वायर फीट के थ्री बी एच के, ये फर्स्ट फ्लोर का प्राइस, ये सेकंड का, ये भी टेरेस है, ये भी टेरेस है। तीस नवंबर के बाद रेट रिवाइज हो रहे हैं। ये प्राइस लिस्ट है, अभी आपने बुकिंग अमाउंट पाँच परसेंट देना है। इसमें भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम मिल के डिस्कस करेंगे, उसका बेनिफिट बताऊंगा आपको बहुत सारा। भी आपके मन में भी बहुत सारे डाउट हैं, मुझे पता है बहुत सारे डाउट होंगे, लेकिन वो डाउट तभी क्लियर होंगे जब आप घर से निकलेंगे विजिट के लिए। वो डाउट वहाँ पे होंगे। बहुत सारे लोग हैं जो फ़ोन करके ये चीज़ें डाउट हो वो नहीं होती, क्योंकि जब तक आप देखोगे नहीं तो उन डाउट को क्लियर नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों आज ही प्लान बना लो इस चीज़ को, क्योंकि फिर नहीं है। जितना आपने पता है कि मार्केट वैसे उठती जा रही है, अब टाइम फ्लोरों का आ चुका है, सस्ते रेट में आप कल चीज़ नहीं मिलती, डेढ़ दो करोड़ में बड़ी मुश्किल से चीज़ मिलती है। तो आप इसको प्लान कर लो, मिल लो, कॉल कर लो, जो आपको ठीक लगता है ये इस चीज़ का बेनिफिट उठा लो। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना, ताकि आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you.